मूवी की शुरुआत में कुछ बच्चों की साइकिल रेस दिखाई जाती है, जिसमें हम मूवी के मेन कैरेक्टर पिली को देखते हैं। पिली अपने फ्रेंड को गाइड कर रही होती है कि कैसे वो ये साइकिल रेस जीत सकते हैं। इस रेस में कुछ पजल्स भी होते हैं जिसे इनको सॉल्व करना था, जिसमें पिली काफी एक्सपर्ट थी और इस तरह उसकी इंटेलिजेंस की वजह से पिली और उसका फ्रेंड ये रेस जीत जाते हैं। इसके बाद सीन चेंज होकर हमें हवाई का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पिली की माँ उसे और उसके भाई को उनके नाना कीमू से मिलवाने के लिए लेकर जाती है। जब वो लोग घर के अंदर आते हैं तो पिली का भाई कहता है कि ये घर कितना ओल्ड फैशन है। इसके बाद उनकी मॉम दोनों बच्चों को गार्डन में लेकर जाती है, जहां उनके नाना काम कर रहे थे। यहाँ कीमू उन्हें देखकर कोई खास रिएक्शन शो नहीं करता, बल्कि वो पिली की मॉम को डांटने लगते हैं कि तुम्हारे बच्चे हवाईयन हैं, क्या तुमने इन्हें थोड़ी सी भी हवाईयन लैंग्वेज नहीं सिखाई। अब इसी दौरान पिली की नजर वहाँ पर एक वैनिटी वैन पर जाती है, जो कि पिली के नाना की है, और पिली उसमें क्या है ये जानने के लिए काफी एक्साइटेड होती है, इसलिए वो छुपकर वैन के अंदर जाती है। अंदर उसे काफी सारी चीजें मिलती हैं, जिसे देखकर वो बहुत ही खुश हो जाती है। वहीं पर पिली को एक बुक दिखती है, जो कि एक मॉन्क ने हवाईयन लैंग्वेज में लिखी थी। मॉन्क पुराने जमाने की एक फेमस कहानी हुआ करती थी, जहां पर रॉबिन्सन और ब्रांस नाम के दो लुटेरे हुआ करते थे और साथ में उनका एक कुक था जिसका नाम था मॉन्क। इस बुक में खजाने के बारे में लिखा हुआ था जो काफी सालों से छुपा हुआ है और आज तक जो भी उस खजाने को लेने गया है वो वापस नहीं लौटा। इस बुक में खजाने तक पहुंचने तक का रास्ता भी लिखा होता है कि किस तरह से उस खजाने तक पहुंचा जा सकता है। अब क्योंकि ये बुक हवाईयन लैंग्वेज में लिखी हुई थी तो इसलिए इसको पढ़ने में पिली को प्रॉब्लम हो रही थी और वो इसे पूरा नहीं पढ़ पाती। तभी पिली अपने नाना को देखती है जो कि वैन की तरफ ही आ रहे थे। उन्हें वहां आता देखकर पिली बुक को अपने बैग में छुपा देती है और फिर वो बैक साइड से जंप करके वैन से निकल जाती है। तब वहाँ पर पिली को एक लड़का Casper दिखता है जो कि वहीं हवाई का रहने वाला है और पास ही में उसका घर भी है। अब पिली उस बुक को लेकर अपने रूम में आती है, मगर उसे पढ़ने के लिए उसे डिक्शनरी चाहिए थी, इसलिए वो उसे ढूंढने लगती है। तब ड्रॉअर में उसे उसकी मॉम डैड की एक फोटो मिलती है। रात में चादर ओढ़कर वो बुक पढ़ने की कोशिश करती है। तभी पिली का भाई सैम वहाँ पर आ जाता है और वो पिली से वो बुक छीन लेता है। फिर वो उसे उस बुक से रिलेटेड आत्माओं के बारे में बताता है कि वो आत्माएं किसी को भी खजाना लेने नहीं देती और जब कोई खजाना ले जाने की कोशिश करता है तो वहाँ आसपास ड्रम्स बजने लगते हैं। ये सब सुनकर पिली डर जाती है। अगले दिन ये दोनों देखते हैं कि उनकी मॉम अपने डैड से लड़ रही होती है। दरअसल लिली कीमू पर इसलिए गुस्सा होती है क्योंकि कीमू ने काफी टाइम से टैक्स नहीं भरा होता, जिस वजह से जल्दी कीमू का ये फार्म हाउस बिक जाएगा। मगर कीमू इसे अपनी गलती नहीं समझता, उल्टा वो लिली को कहता है कि तुम्हारे आने से पहले मैं यहाँ अच्छी जिंदगी गुजार रहा था, तो अच्छा होगा कि तुम मुझे इस सब के बारे में न बताओ। ये सुनकर दोनों बच्चे समझ जाते हैं कि उनके नाना के पास देने के लिए पैसे नहीं हैं और इसीलिए उन्होंने अभी तक टैक्स भी नहीं भरा है और अगर उन्होंने जल्दी टैक्स पे नहीं किया तो उनका ये हवाई वाला घर बिक जाएगा। थोड़ी देर के बाद Casper वहाँ पर आता है जो कि पिली से मिलने के लिए आया था और वो अपने साथ हैना नाम की एक दोस्त को भी लेकर आता है। हैना को देखकर सैम उससे इम्प्रेस हो जाता है। Casper पिली के पास जाता है और वो देखता है कि पिली मॉन्क नाम की बुक पढ़ रही है। फिर वो दोनों उसमें लिखे खजाने के बारे में डिस्कस करने लगते हैं कि कैसे उस खजाने को रॉबिन्सन और ब्रॉन्ज ने चुराने की कोशिश की थी। Casper बताता है कि मॉन्क बहुत ही बुरी हालत में बीच के किनारे पर मिला था, जैसे कि उसको किसी ने बुरी तरह से मारा हो। आज तक किसी को नहीं पता चला कि उस मॉन्क को आखिर मारा किसने था। तभी पीछे से पिली के नाना Casper और पिली की बातें सुन लेते हैं और पिली के हाथ में वो मॉन्क वाली बुक देख लेते हैं और फिर वो पिली को घर ले जाकर पूछते हैं कि तुमने ये बुक क्यों चुराई। पिली अपने नाना से पूछती है कि आपके पास ये बुक कैसे आई थी, तो कीमू बताते हैं कि ये बुक उन्हें उनके फादर ने दी थी और उनको उनके फादर ने, और साथ में कीमू उसे अपने गले का एक लॉकेट भी दिखाते हैं। तब पिली समझ जाती है कि जब वो मॉन्क आइलैंड पर था तो वो मेरे ग्रैंडफादर के ग्रैंडफादर से मिला था और उसी ने ये बुक और लॉकेट उन्हें दिया था। कीमू पिली को उसी आइलैंड को दिखाने के लिए लेकर जाता है जो कि उस बुक में लिखा है। वो आइलैंड बहुत ही खूबसूरत था और वहाँ जाकर पिली उस बुक को खोलती है, जहाँ पिली उस बुक को वहाँ से रिलेट करने की कोशिश करती है। पिली को वहाँ पर एक पत्थर दिखता है जिसमें कि वैसा ही साइन था जैसे कि बुक में था और तब पिली को ये यकीन हो जाता है कि ये वही जगह है जहाँ पर कुछ टाइम के लिए वो लुटेरे रुके थे। फिर पिली एक दूर वाले आइलैंड को देखने की कोशिश करती है, मगर वो काफी ऊंची जगह पर होता है। पिली थोड़ा ऊपर जाकर उसे देखने की कोशिश करती है, मगर कीमू उसे इतनी दूर जाने से मना करता है, मगर पिली अपने नाना की बात नहीं मानती। कीमू उसका पीछा भी करता है कि वो पहाड़ पर ना चढ़े, मगर इतनी चढ़ाई होने की वजह से कीमू पहाड़ से नीचे गिर जाता है। पिली ये देखकर घबरा जाती है और वो अपनी मॉम को कॉल करके हॉस्पिटल बुलाती है। उधर लिली रास्ते में ही सैम को समझाती है कि मेरे फादर की फाइनेंशियल कंडीशन ठीक नहीं है, इसलिए उनका लोन चुकाने के लिए हमें अपना न्यूयॉर्क वाला घर बेचना पड़ सकता है। ये बात सुनकर सैम बहुत ही गुस्सा हो जाता है क्योंकि वो नहीं चाहता था कि उनका न्यूयॉर्क वाला घर बिक जाए। अब हॉस्पिटल पहुंचकर लिली और सैम पिली को बहुत बातें सुनाते हैं। लिली कहती है कि मेरे फादर की जो हालत है वो तुम्हारी वजह से है। ये सुनकर पिली बहुत ही दुखी हो जाती है और उसे अपनी गलती भी रियलाइज होती है। लिली सैम और पिली को घर भेज देती है क्योंकि खुद वो कीमो के पास रुकती है। अगले सीन में पिली और Casper को दिखाते हैं, जहां पिली Casper के सामने रोती है और कहती है कि मेरे नाना की ये हालत मेरी वजह से है और मेरे नाना की फाइनेंशियल कंडीशन भी ऐसी नहीं है कि वो अपना लोन चुका सके। तब Casper मजाक में कहता है तो क्या तुम अब खजाना ढूंढोगी? और पिली सीरियस होकर कहती है कि हाँ, अब मुझे खजाना ही ढूंढना पड़ेगा जिससे कि मेरे नाना का घर बिकने से बच जाएगा। अब Casper क्योंकि हवाई के रास्तों को जानता था इसलिए वो भी उसके साथ जाने को कहता है। अब पिली अपने भाई का फोन और ट्रक लेकर Casper के साथ निकल जाती है, मगर उसे कुछ भी नहीं पता था कि वो उस खजाने तक कैसे पहुंचेगी।
अब कैसे भी करके पिली और Casper उन पहाड़ियों तक पहुंच जाते हैं। वहाँ Casper को उसका एक दोस्त मिलता है जो कि उन दोनों को आगे के सफर के लिए एक छोटी सी गाड़ी ऑफर करता है। उधर जब लिली घर कॉल करती है तो सैम की आंख खुल जाती है। वो देखता है कि पिली घर पर नहीं है। साथ ही वो ये भी देखता है कि उसका फोन और गाड़ी भी गायब है, मगर वो अपनी मॉम को इस बारे में नहीं बताता। वो कहता है कि मैं पिली को अपने साथ geocaching पर ले जा रहा हूँ, आप हमारी टेंशन मत लें। जिसके बाद वो हैना के साथ पिली और Casper को ढूंढने के लिए निकल जाता है। कार में वो हैना को बताता है कि वो दोनों बच्चे ना समझ हैं। सैम को पता था कि वो दोनों खजाना ढूंढने ही गए होंगे। उधर पिली और Casper उस गुफा तक पहुंच जाते हैं। तभी पिली का पैर फिसलता है और वो दोनों गुफा के अंदर गिर जाते हैं। वहाँ पिली को एक स्केलेटन भी दिखता है जिसके साथ एक सोने का लॉकेट और एक रिंग भी थी। ये देखकर उन्हें पूरा यकीन हो जाता है कि यहाँ सच में खजाना है। तभी हैना और सैम भी उस जगह तक पहुँच जाते हैं, मगर हैना इस गुफा में जाने से मना करती है। वो सैम को बताती है कि ये गुफा प्योर है क्योंकि ये एक कब्र है और कब्र में नॉर्मल इंसानों का जाना मना है। तब सैम उसकी बात का मजाक बनाता है और कहता है कि मुझे अपनी बहन को ढूंढना है। जिसके बाद ये दोनों अंदर जाते हैं। तब उन्हें वहाँ पर गहरी गुफा दिखती है जहाँ पिली और Casper होते हैं और जब सैम पिली को उस गुफा में देखता है तो वो बहुत ही गुस्सा हो जाता है। तब पिली सैम को वही स्केलेटन के पास पड़े सोने के सिक्के और एक रिंग भी दिखाती है और कहती है कि मैं तुम्हें बोल रही थी ना कि यहाँ सच में खजाना है, हमें उसे ढूंढना चाहिए। और जब सैम और हैना उस सोने को देखते हैं तो वो खजाने को ढूंढने के लिए मान जाते हैं। अब हैना, सैम, पिली और Casper उस गुफा से निकलने की कोशिश करते हैं। तभी हैना और सैम का भी पैर फिसल जाता है और वो दोनों भी उस गुफा में गिर जाते हैं और पिली उस बुक को खोलती है और उसे पढ़ना शुरू करती है और तब उन्हें पता चलता है कि अब उन्हें एक सुरंग से होकर गुजरना है, मगर उस सुरंग से गुजरना बहुत ही मुश्किल था क्योंकि वो एक पतली सी सुरंग है जिसके ऊपर एक नुकीली नोक होती है, मगर उनके पास कोई दूसरा रास्ता नहीं था, इसलिए वो सुरंग से होकर गुजरने लगते हैं। तभी सैम को वहाँ पर एक स्पाइडर दिखता है। तब Casper उससे कहता है कि घबराओ नहीं, यह हवाई का जहरीला स्पाइडर नहीं है। मगर तभी वो स्पाइडर सैम के हाथ पर आ जाता है और सैम काफी डर जाता है, जिस वजह से वो तेजी से उस सुरंग से भागने लगता है और फिर वो सब किसी तरह से उस सुरंग को पार करके एक खुली जगह पर आ जाते हैं। लेकिन जल्दी करने की वजह से वो सुरंग पत्थरों से बंद हो जाती है और उस सुरंग में उनका बैग भी फंस जाता है। अब इस सब की जिम्मेदार सैम पिली को कहता है और बोलता है कि ये सब तुम्हारी वजह से हो रहा है, अब यहाँ से निकलने का दूसरा रास्ता भी हमें नहीं पता। खैर ये फिर भी आगे बढ़ते हैं और एक पुल के पास पहुँचते हैं जिसे पार करके वो खजाने तक पहुँच सकते थे, मगर हैना को ऊंचाई से डर लगता था, इसलिए Casper और पिली एक दूसरी साइड पहुंच चुके थे और वो हैना और सैम को भी आने का बोलते हैं। अब सैम और हैना भी डरते डरते किसी तरह से पुल की दूसरी साइड पहुंच जाते हैं। अब जब ये चारों आगे बढ़ते हैं तो इन्हें आगे पानी का एक तालाब मिलता है। ये तालाब जुगनू से भरा होता है जिसकी चमक पानी पर पड़ रही थी। तब Casper और Pili को जमीन पर किसी के घसीटने के निशान दिखते हैं, जिससे कि ये क्लू लेते हैं कि हो सकता है कि वो सुरंग पानी के नीचे हो और वो सुरंग को पार करते हैं, जिसके बाद उन्हें सूरज की रोशनी दिखती है। साथ ही उन्हें वहाँ पर नेट में बंधा हुआ बड़ा सा पत्थर भी दिखता है। तब Pili सैम को उस रस्सी से लटकने को कहती है ताकि उस पर बैलेंस बने और खजाने का रास्ता खुल जाए। Casper और सैम उस रस्सी पर लटक जाते हैं, मगर दरवाजा फिर भी नहीं खुलता और तब सैम कहता है कि तुम्हें दूसरी साइड की रस्सी को किसी चीज से बांधना पड़ेगा। Pili फिर एक बैंड निकालती है और उस रस्सी को बांध देती है और फिर दोनों तरफ बैलेंस होने की वजह से वो पत्थर से बंधा हुआ दरवाजा खुल जाता है, जहां अंदर इनको बहुत सारा खजाना मिलता है और वो समझ जाते हैं कि बुक में लिखी कहानी झूठी नहीं थी। मगर अब वो सोचते हैं कि जब ब्रॉन्ज और रॉबिन्सन और मॉन्ग को इस खजाने के बारे में पता था तो वो खजाने को बाहर क्यों नहीं ला पाए, इसके पीछे कोई तो रीजन होगा। वहीं हॉस्पिटल में लिली और कीमो को दिखाया जाता है। लिली सैम को कॉल करने की कोशिश कर रही थी मगर उसका फोन ऑफ जा रहा था। फिर वो सैम को वॉइस मैसेज भेजती है। वहीं दूसरी तरफ वो चारों खजाने को पाकर बहुत ही खुश थे और वो सोचते हैं कि हमें जल्द से जल्द खजाना लेकर चलना चाहिए। पर तभी हैना कहती है कि ये एक प्योर जगह है, यानी कि कब्र है, और अगर हम खजाने को यहाँ से लेकर गए तो और भी लोग इसे ढूंढने के लिए यहाँ पर आएंगे, जिससे यहाँ पर पीस खत्म हो जाएगा और हमें कोई कर्ज भी लग सकता है। मगर सैम हैना की बात नहीं मानता और बैग के अंदर सोना भरने लगता है। वहीं दूसरी तरफ कीमो लिली से बोलता है कि जरूर बच्चे खजाना ढूंढने ही गए होंगे और इतना सुनकर लिली बच्चों को ढूंढने के लिए निकल जाती है। उधर सैम के बैग भरने से वहाँ पर सारी मशाले लाल से नीली हो गई थी और यहाँ पर ड्रम की तेज आवाजें भी आने लगी थी, क्योंकि अब सोल्स जाग चुकी थी। वो सब वहाँ से भागते हैं और फिर उन्हें रास्ते में लिली भी मिल जाती है, जहाँ वो सभी सोल से छुपने के लिए पास ही के एक अबंडेंट घर में जाते हैं। वहीं कीमो हॉस्पिटल में अपने बच्चों के लिए प्रे करता है कि वो सोल्स उसके बच्चे को कोई नुकसान न पहुंचाए। तब लिली बच्चों से कहती है कि तुम सब अपना सर तब तक मत उठाना जब तक कि सोल्स वहां से चली नहीं जाती। और अब वो सोल्स उस घर में घुस जाती हैं। तभी Pili अपने भाई के बैग से वो खजाना निकालकर पास ही में पड़े एक बास्केट में डाल देती है और फिर उसे सोल्स के आगे रख देती है, क्योंकि उसे ऐसा लगता है कि शायद ऐसा करने से सोल्स वहां से भाग जाएं। और होता भी ऐसा ही है। उन सोल्स में से एक सोल लिली के हस्बैंड की भी होती है, जो कि आर्मी में थे और बहुत साल पहले मर चुके थे। बच्चे अपने फादर की सोल को देखकर बहुत खुश होते हैं। अब इन लोगों को समझ आ जाता है कि खजाने की प्रोटेक्शन स्पिरिट्स कर रही है। अब सभी सोल्स घर से निकलकर नदी के पास पहुंचती हैं और एक एक करके नदी के अंदर जाकर गायब हो जाती हैं। अगली सुबह सबको हॉस्पिटल में दिखाया जाता है, जहां Pili की मॉम कीमो से पूछती है कि आपको उस खजाने के बारे में सब कुछ पता था, मगर आप वहां से कुछ भी नहीं लाए। शायद आपको भी पता था कि वो जगह प्योर है और वहां से कुछ भी नहीं लाया जा सकता। तब कीमो बच्चों को मॉन्ग के बारे में बताता है कि मॉन्ग एक बहुत ही अच्छा इंसान था। रॉबिन्सन और ब्रॉन्ज खजाने के लिए एक दूसरे से लड़ पड़े थे और उन्होंने मॉन्ग को भी बहुत बुरी तरीके से मारा था और उनके शोर की वजह से वहां की सोल्स भी जाग चुकी थी।
अब मॉन्ग को वो खजाना नहीं चाहिए था, इसलिए वो वहाँ से भाग गया था और भागते भागते पहुंचा था हमारे फादर के फादर के पास, इसलिए वो बुक हमारी फैमिली के पास है। लास्ट सीन में हम देखते हैं कि दोनों बच्चे अपने नाना के साथ रहने के लिए राजी हो गए हैं, यानी कि अब वो न्यूयॉर्क वाले घर को बेच देंगे और अब हवाई में ही अपने नाना के साथ रहा करेंगे। और इसी मोमेंट पर ये मूवी खत्म हो जाती है। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और हाँ, नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबाएं ताकि अगली अपडेट सबसे पहले आपको मिले।